आपका अपना चनल इंडिया एवन यूज जो रखे आपको एवन सबी पत्रकार साथियों को नमश्कार जैसा कि आप सब जानते हैं कि दो दिन पहले आम आदमी पार्टी के राज्यसबा सांसत संजै सिंग जी के घर पर एडी की रेड हुई आठ घंटे तक एडी की ये रेड चली संजै सिंग जी के चार कमरे के मकान को आठ घंटे तक एडी ने एक एक कोने में चानबीन करी किचन देख लिया, बेडरूम देख लिया, ड्रॉइंग रूम देख लिया गेस्ट रूम देख लिया, लेकिन उनको एक रुपया भी भरष्टा चार का वहाँ पर नहीं मिला कोई कैश नहीं मिला, कोई सोने के बिस्कुट नहीं मिले, कोई हीरे जवारात नहीं मिले, कोई प्रॉपटी के कागज नहीं मिले भरष्टा चार का एक रुपया भी संजे सिंग जी के घर से नहीं निकला लेकिन फिर भी मोदी जी की और भातिय जनता पाटी की एडी ने संजे सिंग जी को गिरफतार कर लिया कुछ भी नहीं मिलने के बावजूद गिरफतार कर लिया आज ये समझने की जरूरत है कि जो संजे सिंग जी के घर पे रेड हुई जो संजे सिंग जी की गिरफतारी हुई ये आखिर कर क्यों हुई जो ये रेड है ये रेड सिर्फ संजे सिंग जी की घर पे नहीं हो रही लेकिन हम देख सकते हैं कि किस तरहां से लगातार जो भी मोदी जी के विरोध में बोलता है जो पार्टियां मोदी जी के विपक्ष में खड़ी होती है जो उनके ब्रश्टा चार को उजागर करती है उन पर लगातार चाहे एडी हो चाहे सी बी आई हो चाहे इंकम टैक्स हो उनको मोदी जी ने उनके पीछे छोड़ दिया है जब से इंडिया अलायंस बनना शुरू हुआ तो हम देख सकते हैं कि एक पाटर्न है कि एक तरफ अलायंस बन रही है, एक तरफ गटबन्धन बन रहा है, एक तरफ इंडिया की सारी पार्टियां एक साथ आ रही है और दूसरी तरफ इन ही सारी पार्टियों के नेताओं पर एक के बाद एक, एक के बाद एक CBI की रेड हो रही है, ED की रेड हो रही है, Income Tax की रेड हो रही है ये क्यों हो रहा है, क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को समझ में आ गया है, कि वो आने वाला लोकसभाचुनाओं, इंडिया अलायंस से हार रही है इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं, कि हर प्रकार के हतकंडे को इस्तमाल किया जाए, अपनी हर एजनसी को इस्तमाल किया जाए, और किसी तरह से इस इंडिया अलायंस को छुप करने की कोशिश की जाए, इनका मुँ बंद करने की कोशिश की जाए, इनको डराने की कोशिश की अगर हम देखे और उनके दामाद और उनके पार्टी के नेता सबारी सण और उनके पार्टी के कॉलीग सेंतिल बालाजी के घर में पाँच अप्रेल को Income Tax Department की रेड होती है कुछी महीनों के अंदर 16 जुलाई को समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव जी के यहाँ पर CBI की रेड होती है 20 जुलाई को शिव सेना उधव थाकरे फैक्शन के सुजीत पाटकर के घर पर और उनसे जुड़ी हुई कई लोकेशन पर ED की रेड होती है सुजीत पाटकर को गिरफ़तार कर लिया चाता है 21 जुलाई को पीच इदंबरम कॉंग्रिस पाटी के नेता पूर्व केंद्र सरकार के मंत्री उनके घर पर उनके ओफिसेज में CBI की रेड होती है 2 अगस्त को सोनिया गांधी और राहुल गांधी से जुड़े हुए मामलों पर ED की रेड होती है 24 अगस्त को NCP के नेता शरद पवार इंडिया अलाईंस का एक और घटक दल 24 अगस्त को शरद पवार के अहां पर ED की रेड होती है 26 सितंबर को ममता बैनर जी त्रिनमूल कॉंग्रिस वेस्ट बिंगौल की चीफ मिनिस्टर और इंडिया अलायंस का एक घटक दल की प्रमुक और मुखर नेता के यहाँ पर 26 सितंबर को ED की रेड होती है 28 सितंबर को हेमंत सोरेन जारखंड मुक्ती मोर्चा के नेता जो भी एक इंडिया अलायंस का घटक दल है उनके यहाँ पर ED की रेड होती है जिस दिन जारखंड मुक्ती मोर्चा के राज्यसभा सांसत दिल्ली के सर्विसेज बिल के विरोध में वोट डालते हैं उसके अगले ही दिन उनके घर पर ED की रेड हो जाती है तो यह पैटर्न क्या दिखा रहा है यह दिखा रहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को इंडिया अलायंस से डर लगता है यह ED और CBI की रेड का उनके सवाल जवाब का उनके अरेस्ट का पैटर्न क्या दिखा रहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को पता है कि वो आने वाला लोग सभाचुनाव इंडिया अलायंस के सामने हारने वाले है और उनकी यह जो हार की बॉखलाहट है यह पिछले एक हफते में और भी जादा बढ़ गई है अब वो हर ऐसे व्यक्ति को चुप करने की कोशिश कर रहे हैं उनका मुँ बंद करने की कोशिश कर रहे हैं जो मोदी जी के खिलाफ उनकी सरकार के खिलाफ आवाज उठाता है हमने चार दिन पहले देखा कि इस देश के वरिष्ट पत्रकारों के घर में इडी की रेड हुई उनको डीटेन किया गया उनके लैप्टॉप उनके फोन सीज कर लिये गए क्यूं? क्यूंकि वो मोदी जी की सरकार में बढ़ रही बेरोजगारी पर मोदी जी की सरकार में बढ़ रही आवाज उठाने की कोशिश करती है, कृषी मंत्री से मिलने की कोशिश करती है, तो दिल्ली पुलिस बरबरता से उन्हें वहाँ से घसीट कर लेकर जाती है और उनको डिटेन कर लेती है, उसके बाद हमने देखा, कि संजे सिंग जी के घर पर रेड होती है, आठ घंटे रेड चलती है, ब्रश्टा चार का एक रुपिया नहीं मिलता, लेकिन संजे सिंग जी को अरेस्ट कर लिया जाता है, उसके अगले दिन, पाँच ऑक्टोबर को, कॉंग्रिस के नेता, आरे मनजुनात गाउडा के घर पर, और उनके जुड़े हुए ऑफिसेज पर, इडी की रेड होती है, पाँच ऑक्टोबर को, त्रिनमूल कॉंग्रिस के नेता, रथिन घोश के घर पर, और उनके ऑफिसेज में, इडी की रेड होती है, पाँच अक्टूबर को ही BRS के नेता मगनाती गोपिनात के घर पर और उनके ऑफिसेज में income tax की रेड होती है और उसी दिन पाँच अक्टूबर को DMK के नेता S. जगत रक्षकन के घर पर और उनसे जुड़ी हुई ऑफिसेज की लोकेशन पर income tax department की रेड होती पिछले पाँच दिनों में आठ जगाओं पर जो इंडिया अलायंस के घटक दल हैं वहाँ पर रेड हुई बीस से जादा पत्रकारों की यहाँ पर रेड हुई यह क्या दिखा रहा है यह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी का डर दिखा रहा है उनकी बौकलाहट दिखा रहा है कि वो किसी तरह से opposition पार्टियों को इंडिया अलायंस के दलों को दराना चाहती यही strategy प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और उनकी भारतिये जनता पार्टी की एजनसिया कई सालों से अपना रही है वो पहले जो उनकी नेता उनके विपक्ष में खड़े होते हैं उन पर EDCBI के case करते हैं और उसके बाद उनको आफर देते हैं कि भारतिये जनता पार्टी में आजाओ भारतिय जनता पार्टी की वाशिंग मशीन में धुल जा, तो सारे EDCBI के केस खतम हो जाएंगे, भारतिय जनता पार्टी की वाशिंग मशीन में अजीत पवार धुल गए, पहले उन पर भी बाकी NCP की नेताओं की तरह उन पर EDCBI के केस चल रहे थे, वो भारतिय जनता इरिगेशन स्कैम में जो केसिस जो इन्वेस्टिगेशन चल रही थी सब खतम हो गई शुबेंदु अधिकारी टी एमसी के नेता उनकी तथा कथित शारदा स्कैम पे चिटफंड स्कैम पे भातिय जनता पार्टी ने वेस्ट बिंगॉल में दो दो चुनाव लडाले फिर उन इंदु अधिकारी भारतिय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं उनके यहां पर एक बार भी ED की रेड नहीं हुई एक बार भी CBI की रेड नहीं हुई एक बार भी क्वेस्टिनिंग नहीं हुई उसी तरह से नारायन राने, हेमंत बिस्वसर्मा, भावना गावली, B.S. लिस्ट पेजिस दर पेजिस तक चलती जाएगी, चलती जाएगी के जो जो नेता विपक्षी पार्टियां छोड़ कर भारतिय जनता पार्टी में शामिल होते हैं, उनके CBI और ED के केस खतम हो जाते हैं। लेकिन मैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को बताना चाहती हूं कि इंडिया अलायन्स और आम आदमी पार्टी आपकी CBI और ED की धमकियों से डरने वाली नहीं हैं। आप चाहे कितने रेड कर लीजिये, आप चाहे कितने नेताओं को अरेस्ट कर लीजिये, आने वाला लोकसभाचुनाव, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी आप हारने वाले हैं। इंडिया आलायन्स आपके विरोध में देश के हर हिस्से में चुनाव लड़ेगी और हर हिस्से में आपको हराएगी, आप चाहे जितनी रेड कर लें, चाहे जितनी गिरफतारियां कर लें। इंडिया आलायन्स के सारे घटक दल एक साथ हैं। इंडिया आलायन्स के सारे घटक दल एक साथ रहेंगे और चाहे जितनी एडी, CBI, Income Tax की देड होती रहें। लेकिन इंडिया आलायन्स आने वाले लोगसभा चुनाव में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को हरा कर रहें। मैं अकाली दल ने एक बयान दिया है और मंत्री और सिंजी सिंग के बयान गोला है कि वह मां किया है, प्रधारवाद के पहरें पंजाम में ने असा किया है। मैं हर बाटी के नेता जो इस तथा कथित एकसाइस पॉलिसी घोटाले पर कुछ टिपणी करना चाते हैं। मैं उनसे यह आगरे करूंगी कि कल जो सुप्रीम कोट में एडी ने अपनी बहस करी है, उसका जरा वीडियो देख ले, वो शायद यूटीव पर अवेलिबल होगा, सुप्रीम कोट की सारी प्रोसीडिंग्स का लाइव टेलिकास्ट होता है। अगर हम उन प्रोसीडिंग्स को देख लें, तो साफ नजर आ जाएगा कि एडी के पास एक रुपे के भी भष्ष्टा चार का सुभूत नहीं है, यह सारा तथा कत्मित एक्साइस पॉलिसी घोटाला फरजी वारा है, अभी तक 15 महीने की जाच के बाद, 500 से जादा एडी एडी और सीडी आए के अफसर लगाने के बाद भी एडी सुप्रीम कोट के सामने एक रुपे के भी भरष्टा चार का सुभूत नहीं रख पाई, इस बार एडी यह कह रही है कि तीन करोर रुपे संजे सिंग को दिये गए अलग अलग तारीक को ट्रांजेक्सिन का कुछ तरीका बता रहे हैं, सीडी आर और डीडेल्स बता रहे हैं कि वो एक तरह से मुझी ट्रेल पहली बार वो सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं जब यह गोटाला शुरू हुआ था, इस पे बाचीत, इस पे प्रेस कॉंफरेंस, भातिये जनता पाटी ने शुरू करी थी इस तथाकति गोटाले पे तब वो कहते थे कि पचास हजार करोड का गोटाला हुआ कुछ दिन बाद कहने लगे कि नहीं नहीं आठ हजार करोड का गोटाला हुआ फिर कहने लगे नहीं नहीं तीन सो करोड का गोटाला हुआ कुछ दिन बाद कहां पचास करोड का गोटाला हुआ अब यह कह रहे हैं तीन करोड का गोटाला हुआ कुछ दिन बाद कहेंगे कि संजे सिंग जी की जेब में 200 रुपे मौजूद थे जब उनका अरेस्ट हुआ 200 रुपे का घोटाला हुआ है 200 रुपे के घोटाले पर केस करेंगे मैं तो ED को CBI को चैलेंज कर रही हूँ कि आप एक रुपे के भी घोटाले का सुबूत देश के सामने रखके दिखा दो नहीं तो सारी EDCBI के अफसरों को मैं कह रही हूँ कि आप इस्तीफा दे दो और सारे जो भारतिय जन्ता पार्टी के नेता और प्रवक्ता दस हजार करोड से 200 रुपे में आये हैं पिछले डेड़ साल में वो सब भी अपने अपने पद से स्तीफा दे दे जब से इंडिया गटबंदन ने साथ क्योंकि यह अलायंस जब से साथ आना शुरू हुआ बाचीत होनी शुरू हुई अपरल मही की बात है तब किसे मैंने जितने रेड़ सुए हैं उनके आकड़े गिनवाए गरनात आईए हुआ हुआ है